हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तुमा ट्रेडर, इस वीडियो में हम बात करेंगे नावी पर्सनल लोन, प्ले स्टोर से नावी आप डौनलोड कर लीजी, उस पर रिजिटर करके KYC विरिफाई करना होगा, यहां पर मैंने अल्रड़ी KYC विरिफाई कर चुका हूं, लागिन होकर KY KYC विरिफाई कर चुका हूं, तो यहां पर देख सकते हैं, अल्रड़ी देखिए हांपर apply now, home loan, personal loan, अलग-अलग loans option है हांपर, हमा भी personal loan पर किक करेंगे, यहां पर देख सकते हैं, processing application, do not close the app or hit back button, 2-3 minutes लगेगा, देखिए हांपर loan approved 60,000 रुपी, यहां पर देख सकते हैं, लोन अमोंट जो है भी अफरूब हो आ है, 60,000, तो इसका जो भी option है, डिस्पले हो रहा है, जैसे कि choose EMI plan, तो 24 months के लिए, मंतली 3,543 रुपीस, 36% annual interest rate पर दिया जाएगा, और यहां पर हम custom भी change कर सकते हैं, जैसे अलग-अलग EMI का, 24 months के बदले में, कुछ भी change कर सकते हैं देखें, आपर custom में जाएंगे, तो loan टेंचर 3 months to 24 months तक हम कुछ भी change कर सकते हैं, ओके, आपर custom पर भी change हो रहा है, देख सकते हैं, आपर 24 months के लिए, loan details जो है, loan amount 62, process fees 2400 रुपीस और GST 432 रुपीस, amount transferable 57,168, EMI जो टेंचर है 24 months, और interest payable 24,173 रुपीस, total loan repayment 84,173 रुपीस, फस्ट इम में date भी हम पर 1 October को दिया गया, यह मतलब कि edit कर सकते हैं आपर, कौन सा भी date हम select कर सकते हैं, देखें आपर हम edit कर लेंगे, देख सकते हैं आपर September, October, October 1st में है अभी तो हम उसको change भी कर सकते हैं, कही पर भी, मतलब कि 21st, 22nd तक हम change गर सकते है हम पर देख सकते हैं, अभी मैंने 22nd October को change गया है, देखें आपर हम loan amount जो है अभी 60,000 है तो उसको हम 10,000 तक कम करके देखेंगे, देखें आपर अभी मैंने 10,000 पर select किया है, तो जो भी EMI 12 months के लिए 1,005 रुपीस, पर month, देखें आपर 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 10,000 के लिए processing fees 1,999 रुपीस जो है 360 रुपीस, amount transferable 7,641 रुपीस, EMI 12 months, interest payable 4,443 रुपीस, total loan repayment 14,443 रुपीस, तो total हम 10,000 लेंगे तो 4,443 रुपीस, extra interest charge लगेगा, यहां से हम continue प्रेस करेंगे, तो आपर देख सकते हैं, अभी देखें किये, 7,641 रुपीस, sent your bank account bank name, bank account number, IFC code, सब एहां पर enter करना होगा, और उसके बाद में, account is registered under name of, same name पर रहना चाहिए, तो एहां पर नीचे option दिया गया है, next पर, total fill करके, हम next पर देदेंगे, तो completely, complete हो जाएगा, उसके बाद में, हम एनाच करना पड़ेगा, debit card and net banking से, तो तभी हम, जो भी amount है हमारे bank पर transfer हो जाएगा, ओके, देख सकते हैं हम पर cash loan, पर click करेंगे तो ठीक है, तो जो भी है, no active loans, present to cash loan, loan in process, तो हम पर click कर देखें हम पर profile पर जाएगे, तो call, send email, सब details आएगे हम पर, इस video को like और share कीजिए, channel को subscribe कीजिए, thank you.